Rahul Gandhi आगामी दो दिनों में एक बार फिर झारखंड की धरती पर प्रवेश करने वाले हैं। congress की bharat jodo nyay yatra के दूसरे चरण में Rahul Gandhi छत्तीसगढ़ के रास्ते झारखंड के पलामू और गढ़वा में जनसभा को संबोधित करेंगे और उसके बाद एक बार फिर से बिहार के लिए कूच करेंगे। प्राप्त जानकारी के अनुसार Rahul Gandhi की bharat jodo nyay yatra छत्तीसगढ़ में अंबिकापुर के रामानुजगंज इलाके से 14 फरवरी को सुबह 8 बजे के करीब गढ़वा के रंका में प्रवेश करेगी। यहां रोड शो करने के बाद Rahul Gandhi पलामू के नवा बाजार में रात्रि विश्राम करेंगे। बुधवार यानी 14 फरवरी को Rahul Gandhi गढ़वा शहर में रोड शो करेंगे। इसके बाद Rahul Gandhi दोपहर तीन बजे के करीब पलामू के विश्रामपुर के इलाके में दाखिल होंगे और बी मोड़ पर आम लोगों से बातचीत करेंगे। इस दिन भी Rahul Gandhi पलामू के नया बाजार में रात्रि विश्राम करेंगे। रात्रि विश्राम करने के बाद Rahul Gandhi 15 फरवरी को सुबह 8 बजे पलामू के छत्तरपुर के इलाके में रोड शो करेंगे और उसके बाद बिहार के औरंगाबाद के इलाके में दाखिल हो जाएंगे। Rahul Gandhi के bharat jodo nyay yatra के मद्देनजर जिला में तैयारियां शुरू कर दी गई है। congress के पलामू जिला अध्यक्ष जयेश रंजन पाठक उर्फ बिट्टू पाठक ने न्याय यात्रा को लेकर कहा कि Rahul Gandhi का यह दौरा कार्यकर्ताओं में काफी उत्साह बढ़ाएगा। Rahul Gandhi के आगमन को लेकर तैयारी की जा रही है। एक एक कार्यकर्ता Rahul Gandhi के स्वागत में जुट गए हैं। Rahul Gandhi के आगमन को लेकर पलामू जिला congress कमेटी ने तैयारियां शुरू कर दी है। वहीं झारखंड के साथ साथ बिहार में भी Rahul Gandhi की न्याय यात्रा के दूसरे चरण का रोड मैप तैयार हो गया है। रिपोर्ट्स के अनुसार झारखंड से Rahul Gandhi दक्षिण बिहार में एंट्री लेंगे। पलामू के बाद यात्रा औरंगाबाद के संडा बॉर्डर के रास्ते बिहार पहुंचेगी। बिहार की दूसरी चरण की यात्रा में Rahul Gandhi के 15 और 16 फरवरी को यहां आने की संभावना है। औरंगाबाद में उनकी सभा 15 फरवरी को निर्धारित है। इस दिन Rahul Gandhi का रात्रि विश्राम सासाराम में होगा। यात्रा के दूसरे दिन Rahul Gandhi 16 फरवरी को सासाराम से कैमूर होते हुए उत्तर प्रदेश में वाराणसी के लिए प्रस्थान कर जाएंगे। फिलहाल के लिए इतना ही। देखते रहें the fourth pillar dot news.
आप चाहते हैं कि हमारे वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बिना देरी के मिलता रहे तो आप इस चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब जरूर कर लें। बाकी आप हमारे काम को लेकर कोई सुझाव हमें देना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में आप सादर आमंत्रित हैं। इसके अलावा हमारे वीडियोस आपको अलग-अलग ठिकानों जैसे फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पर भी देखने को मिलेंगे, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिए गए हैं। शुक्रिया।